नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
जीआईपी रेलवे के उत्तराधिकारी मध्य रेल ने अपने स्थापना दिवस के गौरवशाली 70 साल पूरे किए और 5 नवंबर को इकहत्तरवें वर्ष में पदार्पण किया है। मध्य रेलवे के महाप्रबंधक अनिल कुमार लाहोटी ने मध्य रेल के इकहत्तरवें स्थापना दिवस पर रेल यात्रियों, उपयोगकर्ताओं और रेल कर्मियों को हार्दिक बधाई दी है। एशिया और भारत में पहली ट्रेन शनिवार 16 अप्रैल अठारह को मुंबई और ठाणे के बीच चली। जैसे जैसे साल बीतते गए, ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे का विस्तार हुआ। सन 1900 में जीआईपी रेलवे कंपनी के साथ इंडियन मिडलैंड रेलवे कंपनी के विलय के साथ इसकी सीमाएं उत्तर में दिल्ली, उत्तर पूर्व में कानपुर और इलाहाबाद और पूर्व में Nagpur से दक्षिण पूर्व में रायचूर तक फैली हुई थी। इस प्रकार बम्बई से कनेक्शन के माध्यम से भारत के लगभग सभी हिस्सों से जुड़ गया। जीआईपी रेलवे का रूट माइलेज 1600 मील 2575 किलोमीटर था। 5 नवंबर 1951 को निजाम स्टेट, सिंधिया स्टेट और धौलपुर स्टेट को एकीकृत करके मध्य रेल का गठन किया गया था। वर्तमान में मध्य रेल में पाँच मंडल यानी मुंबई, भुसावल, Nagpur, सोलापुर और पुणे है। रोटी बैंक, जिसकी शुरुआत इस विचार से हुई थी कि कोई भी भूखा नहीं सोएगा, अपने काम के दायरे का विस्तार कर रहा है और दीपावली उत्सव का आनंद लेने के लिए गरीब बच्चों को फुलझड़ी के पैकेट और फराल बांटा गया। Nagpur रोटी बैंक ने फैसला किया है कि Nagpur में कोई भी जरूरतमंद व्यक्ति भूखा नहीं सोएगा। इसी को ध्यान में रखते हुए संस्था गरीबों, जरूरतमंदों और गरीब मरीजों के परिजनों को साल भर मुफ्त भोजन मुहैया कराती है। इस दिवाली हमारे संगठन ने गरीबों और वंचितों के बीच दिवाली का उत्सव मनाने की कोशिश की है। उन्होंने इस त्यौहार की खुशी को दोगुना करने का फैसला किया। लोक कल्याण समिति द्वारा संचालित कक्षाओं एवं अध्ययन कक्षाओं में भाग लेने वाले बच्चों को ग्रीन पटाखे एवं फराल का वितरण किया गया। इसलिए इन बच्चों ने इस साल सचमुच दिवाली मनाई। मुफ्त में ग्रीन फटाके एवं फराल मिलने से गरीब आबादी के बच्चों ने खुशी के माहौल में दिवाली मनाई। पिछले साल कोरोना के चलते बच्चे दिवाली का मजा नहीं ले पाए थे। Nagpur रोटी बैंक ने करीब 24 मोहल्लों के इन गरीब जरूरतमंद बच्चों के साथ साथ स्टेशनरी और चिवड़ा, शंकरपाले, बर्फी एवं फूलों के पैकेट बांटे। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल के तत्वावधान में जरीपटका स्थित मातेश्वरी भवन में हिट्स ऑफ मन्ना डे कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सर्वप्रथम मंडल के अध्यक्ष, सचिव एवं अन्य पदाधिकारियों द्वारा दीप प्रज्वलन करते हुए कार्यक्रम का शुभारंभ किया। मंडल के अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा द्वारा कार्यक्रम की प्रस्तावना रखी व मंडल का संक्षिप्त परिचय दिया। सभी गायक व वादक कलाकारों का परिचय करवाते हुए उन्हें मंच पर आमंत्रित किया गया व हर्षध्वनि से उनका सत्कार किया गया।
इस स्वागत कार्यक्रम का कुशल मंच संचालन मंडल के कोषाध्यक्ष अशोक कुमार गांधी ने किया। तत्पश्चात मंच कार्यक्रम की सुप्रसिद्ध उद्घोषिका श्वेता शिलगांवकर को सुपुर्द किया गया। कार्यक्रम के सौजन्यकर्ता सर्वश्री भूषण कुमार खूबचंदानी, महेश किंगरानी, प्रकाश हेमराजानी, जयकी पारवानी थे। उपस्थित सौजन्यकर्ता का सत्कार शॉल, श्रीफल व पुष्पगुच्छ द्वारा किया गया। गायक कलाकारों में निरंजन बोबड़े, अमित गणवीर, श्रेया खराबे, गौरी शिंदे व अर्जुन कुलकर्णी ने एक से बढ़कर एक गीतों की प्रस्तुति देते हुए चुनरी संभाल गोरी, ए मेरे प्यारे वतन, जहाँ मैं जाती हूँ वही चले आते हो, झनक झनक तोरी बाजे पायलिया, दिल का हाल सुने दिलवाला, एक चतुर नार, फुल गेंदवा न मारो, ए मेरी जोहरा जबी गाकर कार्यक्रम की शानदार प्रस्तुति दी। अंबाझरी तालाब पर महापर्व छठ पूजा की तैयारी जोरों पर शुरू हो गई है। आचार्य पंडित अमरीश शर्मा, पंडित ज्ञानदत्त त्रिपाठी, पंडित सुरेंद्र दुबे, पंडित राजेश मिश्रा ने छह दिन चलने वाली छठ महापर्व के लिए राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष राकेश सिंह के हस्ते गौरी गणेश का पूजन कर महापर्व का शुभारंभ किया तथा सभी देवी देवताओं का आह्वान कर भगवान से प्रार्थना की कि परिवार, समाज व विश्व को सुख शांति प्रदान करे। यह पर्व लोगों की सुख समृद्धि एवं शांति का द्योतक है और इससे लोगों में एकजुट होने की भावना पनपती है। इसके प्रमुख पर्व 10 नवंबर को अस्तांचल भगवान सूर्य व 11 नवंबर को उदीयमान भगवान सूर्य को अर्घ्य देकर मनाया जाएगा। कार्यक्रम में इंद्रसेन सिंह, विवेक पांडे, आशीष दुबे, दिनेश सिंह, जयनंदन सिंह, अशोक मिश्रा, संतोष भगत, H N Titre, T P Tiwari, Jaiprakash Pandey, Rahul Bhasin, Pushkar Singh, M M Sharma, Praveen Singh, Vivek Singh, Sapna Jhijotiya, Mamta Tiwari, Jyotsna Singh, Amrish Dubey, Manoj Soni, Sharmila Upadhyay, Pankaja Singh, Seema Singh, Abhishek Mishra, Tara Chaudhary, Anil Singh, Harvind Singh Gandhi, Vijay Singh, Sumit Thakur, Shubham पसीने, रवि पटले आदि उपस्थित थे। अमर शहीद संत कंवर राम साहिब ने सांप्रदायिक सद्भावना का संदेश दिया। उनके भजन व भगत में हजारों हिंदू व मुसलमान शामिल होते थे। संत कंवर रामदीन दुखियों के मसीहा थे। वे परोपकारी संत थे। इस आशय का उद्बोधन संत कंवर राम धाम अमरावती के संत साई राजेश लाल ने किया। वे संत कंवर राम साहिब के शहादत दिवस पर गांधीबाग बगीचा स्थित संत कंवर राम प्रतिमा परिसर में आयोजित माल्यार्पण व श्रद्धांजलि के कार्यक्रम में बोल रहे थे। भगत कंवर राम सेवा मंडल व सिंधुड़ी यूथ विंग Nagpur की ओर से आयोजित इस कार्यक्रम में सर्वप्रथम संत साई राजेश लाल ने प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस अवसर पर नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत के अध्यक्ष सुरेश जग्यासी, पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर विजय कुमार केवल रामानी, स्थायी समिति के पूर्व चेयरमैन व नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा, मंगलवारी जोन की सभापति प्रमीला मथरानी, नगर सेवक प्रवीण भिसीकर, वाधनदास तलरेजा, प्रोफेसर पी डी केवल रामानी, भगत कंवरराम सेवा मंडल के अध्यक्ष अशोक केवल रामानी, महासचिव रमेश लाल अटलानी, अशोक कुकरेजा, सिंधुड़ी यूथ विंग के संस्थापक संयोजक तुलसी सेतिया, अध्यक्ष राकेश मोटवानी, लेखक किशोर लालवानी, गोपीचंद कुकरेजा, बलदेव केवल रामानी, विजय विधानी, विजय ककवानी, सुरेश रोचलदास केवल रामानी, परसराम चेलानी, रोशन चावला, जगदीश वंजानी आदि ने पुष्पांजलि अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। व्यंग में विचार तत्व होना चाहिए जो पाठक की संवेदना को कुरेदे। व्यंग धारा की ओर से अठहत्तरवीं ऑनलाइन वीडियो गोष्ठी के अंतर्गत इस माह के व्यंग कार्यक्रम में प्रमुख वक्ता के रूप में वरिष्ठ व्यंग्यकार कमलेश पांडे ने अपने उद्बोधन में कहा। गोष्ठी के अन्य प्रमुख वक्ताओं में इंदौर से तीरथ सिंह खरबंदा, दिल्ली से ललिता जोशी, रतलाम से आशीष दशोत्तर का समावेश था। कमलेश पांडे ने मुकेश जोशी के व्यंग्य किश्तों में क्या क्या खरीदोगे तथा मुकेश राठौर के व्यंग्य लोग कह रहे हैं, आइए मंत्री पर चर्चा करते हुए कहा कि दोनों व्यंग्य के दौरान का हल्के ढंग से प्रतिनिधित्व करते हैं। गोष्ठी की शुरुआत करते हुए ललिता जोशी ने डॉक्टर मलय जैन के व्यंग्य हेलीकॉप्टर पर बारात और डॉक्टर अजय अनुरागी के व्यंग्य काम से गए हैं की समीक्षा की। आशीष दशोत्तर ने राजशेखर चौबे के व्यंग्य सोशल मीडिया में श्रद्धांजलि और प्रेमचंद द्वितीय का व्यंग्य जो सुख है उसी का दुख है पर चर्चा की। खरबंदा ने बी एल अच्छा के व्यंग्य ये कुर्सी पर नजर का कसूर है और संतोष उत्सुक के व्यंग्य वह दुखी क्या जो आदत न बदले की समीक्षा की। गोष्ठी का संचालन वरिष्ठ व्यंग्यकार रमेश सैनी ने किया। महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन पर महाराष्ट्र प्रदेश उपाध्यक्ष पद पर समाज सेवक कामगार नेता पूर्व नगर सेवक भास्कर पराते की नियुक्ति की गई है। उसी का अध्यक्ष संजय पवार के निर्देश पर रंजन देशमुख के हस्ते नियुक्त पत्र प्रदान किया गया। इस नियुक्त के लिए भाजपा कामगार आघाड़ी के अध्यक्ष भास्कर पराते ने कहा कि यूनियन के अध्यक्ष और पदाधिकारियों ने जो जिम्मेदारी दी है उसे मैं बड़े अच्छे तरीके से निभाकर कामगारों के हित के लिए पूरा प्रयास करूंगा और कामगारों को न्याय दिलाकर ही रहूंगा। इस यूनियन का जो उद्देश्य है उसे पूरा करूंगा। माथाड़ी कामगार के लिए जैसा काम वैसा दाम योजना बनाने के लिए सरकार से सिफारिश करूंगा। नियुक्ति के लिए प्रदेश अध्यक्ष संजय पवार, डॉक्टर निरंजन देशमुख और पदाधिकारियों और यूनियन के वरिष्ठ नेताओं का आभार जताया। इस वक्त प्रकाश सावनेरकर, डॉक्टर नंदनवार, सोनू वर्मा, विजय पौनीकर, चेतन पौनीकर, लक्ष्मण पांडे, यश पांडे, प्रवीण शिरपुरकर, रुपेश निमजे, रजत पराते उपस्थित थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को उत्तराखंड के केदारनाथ मंदिर में पूजा करके श्री आदि शंकराचार्य के समाधि स्थल का जीर्णोद्धारित एवं उनकी मूर्ति का अनावरण किया। इस अवसर पर संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा शुक्रवार को देश के बारह ज्योतिर्लिंग, चार धाम एवं आदि शंकराचार्य की जन्मस्थली पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इसी श्रृंखला में दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा शुक्रवार को महाराष्ट्र के तीन ज्योतिर्लिंग मंदिरों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया। दोपहर बारह बजे भीमाशंकर मंदिर पुणे में चिन्मय देशपांडे एवं कलाकारों द्वारा कीर्तन, पंडित सुवीर मिश्रा द्वारा रुद्रवीणा वादन, विद्या देशपांडे द्वारा शिव तांडव नृत्यों की प्रस्तुति दी गई।
इस कार्यक्रम में पूर्व शिक्षा मंत्री विनोद तावड़े एवं पूर्व राज्य मंत्री बाला भेंगड़े की विशेष उपस्थिति रही। शुक्रवार दोपहर 12 बजे घृष्णेश्वर मंदिर वेरुल औरंगाबाद में शरद कुमार दांडगे द्वारा ओम पंचनाथ, सविता मुले एवं कलाकार द्वारा कीर्तन, अनुष्का घुगे एवं कलाकार द्वारा भगवान शिव की आराधना पर आधारित कथक बैले की प्रस्तुति दी गई। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री राव साहब दानवे, केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत किशनराव कराड़, बीजेपी राष्ट्रीय सचिव विजया सराटकर, पूर्व विधानसभा अध्यक्ष हरिभाऊ बागड़े, विधायक अतुल सावे एवं विधायक प्रशांत बम की विशेष उपस्थिति रही। Nagpur शहर की उपमहापौर मनीषा धावड़े ने केंद्रीय भूतल एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी को उनके निवास स्थान जाकर दीपावली एवं नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं दी। साथ में भारतीय जनता पार्टी पूर्व Nagpur मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल एवं आशीष धावड़े उपस्थित थे। Nagpur महानगर पालिका द्वारा उपमहापौर मनीषा धावड़े ने प्रभाग 23 में महापौर आरोग्य व दंत नेत्र चिकित्सा शिविर का आयोजन वर्धमान नगर स्थित सिंधु भवन में किया। विधायक कृष्णा खोपड़े ने शिविर की शुरुआत दीप प्रज्वलन करके की। इस समय प्रभाग 23 के नगरसेवक बाला बोरकर, कांता रारोकर, अशोक सावरकर, मनोज अग्रवाल, चिराग जैन उपस्थित थे। शिविर में मुफ्त दंत चिकित्सा, नेत्र चिकित्सा, मोतियाबिंद की शस्त्रक्रिया, आरोग्य जांच, औषधि वाटप, ईसीजी, एक्सरे, कोविड लसीकरण तथा हत्ती रोग के विषय में नागरिकों को जानकारी दी गई। लगभग 200 नागरिकों ने शिविर का लाभ लिया। शिविर में जिन नागरिकों को मोतियाबिंद की शस्त्रक्रिया की सलाह दी गई, उनकी आंखों की मुफ्त शस्त्रक्रिया डॉक्टर महात्मे नेत्रालय में की जाएगी। श्री राधाकृष्ण हॉस्पिटल के द्वारा भी इस आरोग्य शिविर में आरोग्य जांच हेतु हॉस्पिटल अध्यक्ष गोविंद पोद्दार का सहयोग रहा। हॉस्पिटल की टीम और नर्सिंग स्टाफ जांच के लिए शिविर में थे। डॉक्टर राकेश कैडलवार, डॉक्टर सुनीता मिगलानी, श्रद्धा पाठक, साजिद शेख उपस्थित थे। उसी प्रकार मनपा के doctor Joshi, doctor Khemka, doctor Bhoyar और मनपा के नर्सिंग स्टाफ तथा आशा सेविकाओं ने भी सहयोग किया। शिविर में प्रमुखता से सिंधु भवन के पदाधिकारी महेश ग्वालानी, आशीष मर्जीवे व अन्य नागरिकगण उपस्थित थे। पूर्व केंद्रीय मंत्री सांसद राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय नेता प्रफुल्ल भाई पटेल ने प्रदेश अध्यक्ष व महाराष्ट्र राज्य के मंत्री जयंत दादा पाटिल द्वारा सही किया हुआ पत्र सौंपकर महाराष्ट्र प्रदेश के महासचिव पद पर पूर्व उपमहापौर शेखर सावरबांधे को नियुक्त किया। इस मौके पर Nagpur शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे, ओबीसी सेल के प्रदेश अध्यक्ष ईश्वर बालबुधे, गोंदिया के विधायक विनोद अग्रवाल, पूर्व सांसद खुशाल बोपचे, विधायक चंद्रिका पुरे, Nagpur शहर उपाध्यक्ष रविनीश पांडे, पूर्व Nagpur अध्यक्ष गुलशन मुनियार, शहर सचिव कमलेश भाई ठाकुर एवं समस्त गणमान्य नागरिक उपस्थित थे।
रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल के नेतृत्व में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल द्वारा माल लदान के क्षेत्र में अपने शानदार प्रदर्शन को जारी रखते हुए अक्टूबर 2021 में शून्य दशमलव आठ चार मिलियन माल लदान किया गया है, जिसके फलस्वरूप पचास दशमलव छह तीन करोड़ रुपए की आय हुई, जो कि पिछले वर्ष की इसी अवधि की तुलना में नौ दशमलव शून्य नौ प्रतिशत लदान तथा दस दशमलव नौ आठ प्रतिशत आय में अधिक है। बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट के माध्यम से पारंपरिक के अलावा कई नई वस्तुओं का भी परिवहन रेलवे द्वारा किया जा रहा है। साथ ही मौजूदा नेटवर्क में मालगाड़ियों की गति में भी काफ़ी वृद्धि की गई है तथा कई तरह की रियायतें छूट के फलस्वरूप सभी हितधारकों के लिए लागत की बचत हो रही है, जिससे माल ढुलाई एवं राजस्व अर्जन में अच्छे प्रदर्शन के रूप में परिणाम मिल रहे हैं। साथ ही कोरोना काल की स्थिति का उपयोग चौतरफा दक्षता और प्रदर्शन में सुधार के अवसर के रूप में किया जा रहा है। इसके अलावा मंडल द्वारा पार्सल लदान के अंतर्गत 1 से 31 अक्टूबर तक कुल छह सौ सैंतीस टन पार्सल की लोडिंग से पंद्रह दशमलव छह सात लाख रुपए की आय प्राप्त हुई। बेली शॉप मोतीबाग रेलवे कॉलोनी स्थित प्राचीन श्री शिव मंदिर में अनाथ बच्चों के साथ दीपावली मिलन का आयोजन प्राचीन श्री शिव मंदिर, श्री श्री दुर्गा उत्सव मंडल मोतीबाग तथा गणपति सेना उत्सव मंडल के संयुक्त तत्वावधान में किया गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में पांचपावली पुलिस स्टेशन के पुलिस निरीक्षक संजय मेंढे, पुलिस निरीक्षक चंद्रकांत कोसे, नगर सेवक संदीप सहारे, योग थेरेपिस्ट विजय गुप्ते, वीरेंद्र झा, जुगल किशोर शाहू, उदय डांगरे, मनीष तिड़के, दीपांकर पाल, आशीष दीक्षित, राजू सिंह राठौड़, राहुल लोखंडे सहित अनेक गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। कार्यक्रम में अशोकनगर Nagpur स्थित श्री अनाथ सेवा आश्रम के अनाथ बच्चों को निमंत्रित कर मंदिर परिसर में उनके साथ दीपावली उत्सव मनाया गया। इस अवसर पर बच्चों को शर्ट, पैंट, चड्डी, बनियान, चप्पल, टी शर्ट सहित मिठाई व फल बांटे गए। हर वर्ष अपने सामाजिक दायित्व को समझते हुए इस तरह के आयोजन प्राचीन श्री शिव मंदिर की ओर से किए जाते हैं। कार्यक्रम में पुलिस निरीक्षक संजय मेंढे ने बच्चों को मार्गदर्शन कर मंदिर के कार्यों की प्रशंसा की। सभी ने दीपावली की बधाई दी। कार्यक्रम को सफल बनाने में डॉक्टर प्रवीण डबली, प्रकाश राव सहित सभी सदस्यों ने अथक प्रयास किया। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे Nagpur मंडल के कुशल मार्गदर्शन में और Nagpur डिवीजन की टीम बीडीयू के नेतृत्व और ईमानदार प्रयासों से एक ही दिन में पहली बार दो रेल मिल्क टैंकर भेजने में सफल रहा। Nagpur मंडल ने पहली बार 4 मई 2021 को दूध का एक टैंकर दूध एक्सप्रेस से दिल्ली भेजा था। आज पूरे छह महीने के बाद 4 नवंबर 2021 को रेलवे ने पहली बार दूध के दो टैंकर को दिल्ली के लिए रवाना किया। Nagpur मंडल ने 102वें और 103वें रेलवे मिल्क टैंकर को 4 नवंबर 2021 को शून्य शून्य सात छह एक रेनीगुंटा निजामुद्दीन दूध स्पेशल से जोड़ा।
यह गाड़ी Nagpur से रात को बारह बजकर पचपन मिनट को रवाना होगी और उसी दिन शाम को सवा छह बजे हजरत निजामुद्दीन दिल्ली पहुंचेगी। इन दो रेल दूध टैंकरों को मदर डेयरी द्वारा बुक और लोड किया गया और Nagpur मंडल को इससे कुल दो लाख सोलह हजार छह सौ सत्तर रुपये का माल ढुलाई आय अर्जित की है। Nagpur मंडल ने 4 मई 2021 से अब तक कुल एक लाख सत्तर हजार रुपये की माल ढुलाई आय अर्जित की। केंद्र सरकार ने पेट्रोल डीजल के दाम कम किए और उसके बाद कई राज्यों ने भी अपने अपने राज्यों में अपने टैक्स को कम करके नागरिकों को राहत देने की कोशिश की। हालांकि महाविकास आघाड़ी सरकार ने पेट्रोल डीजल पर एक पैसा भी टैक्स नहीं घटाया है, जिसके चलते महाराष्ट्र की जनता को अन्य राज्यों के मुकाबले ज़्यादा दाम चुकाने पड़ रहे हैं। दटके ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर महाविकास आघाड़ी सरकार ने तत्काल कार्रवाई नहीं की और पेट्रोल डीजल पर टैक्स कम नहीं किया तो भारतीय जनता पार्टी सड़कों पर उतरकर आंदोलन करेगी। दटके ने कहा है कि दिवाली के पावन मौके पर केंद्र सरकार ने पेट्रोल डीजल के दाम घटाकर लोगों को राहत देने की कोशिश की है। केंद्र के आह्वान पर कई राज्यों ने भी अपने अधिकार क्षेत्र में आने वाले टैक्स की दरों में कटौती कर नागरिकों को राहत देने की कोशिश की है। दिवाली के मौके पर केंद्र ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में क्रमशः पाँच रुपये और दस रुपये की कटौती की है। केंद्र के फैसले के बाद देश के कई राज्यों ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर अपने करों को कम करने का फैसला किया है। गोवर्धन पूजा के कारण देश भर में लगभग सभी थोक बाजार बंद रहे। वहीं विश्वकर्मा पूजा की वजह से भी सभी औद्योगिक संस्थान भी पूरी तरह बंद रहेंगे। छठ पूजा के कारण बड़ी संख्या में मजदूर एवं कर्मचारी भी अपने गांव लौट गए हैं और कमोबेश अब देश भर में सामान्य व्यापारिक गतिविधियां 11 नवंबर से शुरू होगी। इस वर्ष दिवाली पर लोगों ने जमकर बाजारों में खरीदारी कर दो साल से व्यापार में चल रही आर्थिक मंदी को खत्म कर देश के व्यापारियों में निकट भविष्य में बेहतर व्यापारिक संभावनाओं की चमक को जगा दिया है। अनेक मायनों में इस बार की दिवाली पिछले अनेक वर्षों के मुकाबले बिल्कुल अलग रही और देशवासियों ने भी जमकर दिवाली का त्यौहार अपनी पूरी शान शौकत से मनाया। दिवाली व्यापार से उत्साहित होकर अब देश भर के व्यापारी आगामी 14 नवंबर देव उठान एकादशी से शुरू होने वाले शादियों के सीजन की बिक्री के लिए दोगुने जोश से जुट गए हैं। Confederation of all India traders CAT के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया एवं राष्ट्रीय महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने बताया कि इस वर्ष की दिवाली के त्योहारी सीजन में पूरे देश में लगभग सवा लाख करोड़ रुपए के व्यापार के होने का अनुमान है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 1705 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर अठासी हजार तीन सौ रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में 18 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे उनचालीस हजार एक सौ पंद्रह रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
दीपोत्सव एवं भाईदूज के अवसर पर आज Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ तमाम सरकारी टीकाकरण केंद्रों पर किसी भी आयु वर्ग के नागरिकों का टीकाकरण नहीं किया जाएगा। कल सभी केंद्रों पर 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों का नियमित रूप से टीकाकरण शुरू रहेगा। यह जानकारी Nagpur महानगर पालिका के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। लॉकडाउन के तकरीबन डेढ़ वर्ष बाद गोयल टॉकीज रोड स्थित गोयल सिनेमा हॉल 15 अक्टूबर से खुल गया है। सूर्यवंशी हिंदी फिल्म के चार शो यहाँ दिखाए जा रहे हैं। दर्शकों के लिए बुक माई शो पर ऑनलाइन टिकट का विकल्प भी खोल दिया गया है। बीते एक वर्ष तक गोयल सिनेमा हॉल में पेंटिंग से लेकर दीवारों पर नई डिजाइन नए सिरे से बनाने का कार्य चला, जो अब पूरा हो चुका है। अब यहाँ आने वाले दर्शकों के लिए आरामदायक सीटें, एयर कूल्ड सुविधा उपलब्ध होंगे। सिनेमा हॉल के प्रबंध संचालक प्रकाश गोयल, संचालक रवि गोयल, संचालक अनिल गोयल, संचालक संजय गोयल ने बताया कि सिनेमाघर खुलने से जितना उत्साह दर्शकों में है, उससे कई ज़्यादा उत्साह कर्मचारियों में है। उन्होंने बताया कि पुराने ही दर पर टिकट ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों तरह से बुक किए जा सकते हैं। पिक्चर क्वालिटी को भी बदल दी गई है। अब दर्शकों को मल्टीप्लेक्स का आनंद मिलेगा, परंतु दर्शकों को कोरोना से संबंधित नियमों का पालन भी करना होगा। यादव अहिर समाज में गोवर्धन पूजा का पर्व परंपरागत रूप से मनाया गया। नगर और ग्रामीण इलाकों में गोवंश की पूजा अर्चना कर उन्हें पकवान खिलाए गए। गायों को फूलों की माला पहनाकर गोवंश के संरक्षण का संकल्प लिया गया। सुबह से ही इस पर्व को लेकर गृहिणियों में खासा उत्साह रहा। गौशालाओं की विशेष साफ सफाई के बाद गोवंश को नहला धुलाकर उन्हें हरा चारा दिया गया। कई जगह लोगों ने मुख्य द्वार पर गोबर की लिपाई की और गोबर से गोवर्धन पर्वत बनाकर भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति बनाई। भगवान को विभिन्न पकवानों का भोग लगाकर पूजा अर्चना की। गोवर्धन पर्व पर घरों को गोबर से लीपने और गाय में तैंतीस कोटि देवताओं का वास मानकर उनकी पूजा करने की परंपरा है। इस परंपरा को लोगों ने कायम रखा। साथ ही फूलों से सजाकर बाजे गाजे व आतिशबाजी के साथ रैली निकालकर तहसील कार्यालय समीप भैंसासुर मंदिर पहुंचकर पूजा करने के उपरांत नगर भ्रमण किया गया। इस अवसर पर भाजपा वरिष्ठ नेता अनंतलाल यादव, महेश यादव, गोल्डी यादव, ज्ञान सिंह यादव, अभिषेक यादव, वंश यादव आदि यादव व अहिर समाज बंधु ने रैली में शामिल हो अपना योगदान देकर सहकार्य किया।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।